हलो नमस्कार इस्ट्वेंट मैं विशेक भार्गाव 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 ग्लास के इस यूट्व चैनल में आप लोका बहुत-बहुत स्वागत रहता आज कर वीडियो को टपिक है पांच मार्ग दोजार वीडियो दिखेंगा बहुत इंपोर्टेंट होते हैं वीडियो तो जल से हल सब्सक्राइब कर लिजे और बैल का इकन जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो को नोटिकेशन आपको मिलता रहे तो आज का जो करेंट अफेर है वह स्टार्ट करते हैं पहला कुशन है कि गुडियारी में बने 30-20 वाले हमर अस्पताल सामुदाई स्वास्त पूछन इंद्र का सुभारान स्वास्त स्वास्त मंतरी टी-स सहदेव ने किया यह अस्पताल पूर्णता पेपरलेस और कैस्ट यही कूशन हम ने किया था कि पेपरलेस और गास्ट चैश ने का इसमें 42 टेस्ट 114 निसुल को दवाई एं अत्याधुनिक सुसरजित लैब, सोनोग्राफी, एक्सरे, दंट, चिकिस्सा, छत्रीगड का पहला, आधर से टिका करने, इंद्र, मॉडुलर, डार्क रूम, गर्वती महलाओं का पंजियन, जाच वा, टिका करने की सुईधा उपलब्द कराई गई है तो बहुत important question है exam में पूछा जा सकता है दूसरे प्रशन की तरफ चलते हैं, दूसरा प्रशन है, ये भी एक exam के point of view से important question है ठीक है, देखे सुनिएगा, कि पहली बार शत्रीगडी भासा में लिखा, महासी उपुरान golden book of world record में दर्ज हुआ तो किसने लिखा है ये, तो ये आपको बताना है, ये हमने पहले भी मैंने आपको ये बताया हुआ ये question ठीक है, तो किसने लिखा है, ये लिखा है गीता सर्मा ने, किसने लिखा है, गीता सर्मा ने पहली बार छत्रीगडी भासा में लिखा, महासी उपुरान golden book of world record में दर्ज हुआ इसे सहर की गीता सर्मा ने 6 माह में लिखा है, इतिहास में MA तक पढ़ाई, पढ़ी सहर की गीता सर्मा ग्रिहनी है गीता ने बताए कि इसमें 24,000 लोकों का 36 गड़ी में अनुवाद है, इसमें 1200 पन्ने है और बजन धाई किलो है, ठीक है, तो धिहान रखिएगा तीसरा प्रशना है कि 36 गड़ से भगवान राम का एक रत अयुद्ध्या के लिए रवाना किया जाएगा, भक्तों ने इसे क्या नाम दिया है, आपको बताना है कि इस रत का नाम भक्तों ने क्या दिया है, ये भी एक्जाम के पट्वी से इंपोर्टेंट है, आई पीटी क ने रवाना किया जाएगा, भक्तों ने इसे भाचा भेट रत का नाम दिया है, भगवान परशुराम के जन्व अच्छे तृतिया के दिन ये रत यात्रा राजधानी से रवाना होगी, तो याद रखिएगा थोड़ा सा, ठीक है, चौथा प्रशना है कि ऑनलाइन आईडि कर लिजेगा क्योंकि इंपोर्टेंट है, ठीक है, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा, वो होगा, रीता मंडल, रीता मंडल को जो है वो नवाचारी राश्टिय सिख्छक पुरुसकार जो है, वो दिया गया है, शिख्छा के छेत्र में नवाचार से अलख जगा रखी, पी आईटी दिल्ली में दिया, तो याद रिखेगा, ठीक है, पाचाव प्रशना है कि जीरम घाटी नकसली हमले में जान गवाने वाले कांग्रेस नेताओं की याद में कहा सही इसमारक बनाये जाएगा, बजट वाला अगर आप लोगोंने वीडियो देखा होगा तो उसमें म जीरम घाटी नकसली हमले में जान गवाने वाले कांग्रेस नेताओं की याद में नवाराइपूर में सही इसमारक बनाये जाएगा, बजट में इसका प्रवधान जो है वो किया गया है, बता दे कि 25 मई 2013 को बस्तर के जीरम घाटी में नकसली, नकसलियों ने कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा में ताबर तोड हमले कर 29 नेताओं को मौत की भाट उता रहा था, इस हमले में कॉंग्रेस के ततकालीन प्रदेश अध्यक्स, नंकुमार पटेल, पूर्व केंदरी मंतरी, विद्धाचरण सुकल, पूर्व मंतरी, महेंदर कर्मा, पूर्व विधायक, उदय मुद्यार समयत कई वरिष्ट नेताओं की जान गई थी, कॉंग्रेस का सिर्फ नेत्रित्व ही खत्म हो गया था, नवाराइपुर में सहीद इसमारक इंकियाद में बनाए जाएगा, वियाबर कीगा, छटो प्रशन है कि धान की अंतर की रासी, कितने किस्तों में रा किस्तों में उनको दी जाएगी, किसके तहत राजियू किसान नयाई योजना के तहत, प्रदेश सरकार राजियू किसान नयाई योजना के तहत, किसानों को धान के अंतर की रासी दो किस्तों में देगी, किसानों को प्रती कुंटल 680 रुपे दिये जाने है, इनमें से 350 भुशना की थी, ठीक है, तो बजट में, 550 करोड रुपये प्रवधान इसलिए कि लिए किया गया था, पांश ये रॉट करोड रुपय का, ठीक है, फासर र Campaign, राश्टी स्कॉच अवार्ड कौन से जिले को मिला है तो राश्टी स्कॉच अवार्ड जो की सबसे ज़्यादा important है इस PDF या इस current affair के part में तो IMPT कर लिजे क्योंकि award का section है राश्टी स्कॉच अवार्ड है तो यह important होगा तो यह दिया है कांकेर जीला को किसको दिया गया है कांकेर जीला को दिया अब क्यों दिया गया है राश्टी स्कॉच अवार्ड कांकेर जीला को भी देख लेते हैं तो मुख्यमंत्री सूपोशन अभ्यान के अंतरगत कांकेर किलकारी के सफल संचालन और सतत मॉनिटरिंग से कूपोशन की स्थिति में सुधार लाने पर कांकेर जीला का चैन राश्टी सिविलियन स्कॉच अवार्ड के लिए किया गया है तो याद रखेगा ये किसलिए किया गया है कांकेर केलियारी का मुख्यमंत्री सुपोशन अभियान के अंतरगत किया गया है कूपोशन मॉनिटरिंग सतक के लिए किया गया है राष्टी सिविलियन स्कॉच अवार्ड के लिए किया गया मुख्यमंत्री सुपोशन अभियान में बहतर प्रदेसर के लिए जीले के कलेक्टर केल चौहान को 14 मार्च को नई दिल्ली में आयो जीत कारिक्रम में राष्टी सिविलियन स्कॉच अवार्ड से प्रुसक्रित किया जाएगा आठवा प्रश्ना है कि मकर भंजा जल परपात कहा इस्तीत है बहुत नाम चलता है आप लोग उने पड़्र लुपर में पढ़ा होगा मकर भंजा जल प्रपात तो ये कहां इस्तीत है तो ये जस्पूर में इस्तीत है कहां पर इस्तीत है मकर भंजा जल प्रपात तो ये जो है जल प्रपात बहुत अभी पेपरों में न्यूज में सब जगा चल रहा है तो क्यूं चल रहा है अब उसको देख लेते हैं ठीक है तो 36 गड़ में अभी तक तीरत गड़ जल प्रपात को प्रदेश का सबसे उचा जल प्रपात माना गया है लेकिन जस्पूर में हाली में एक नया जल प्रपात सामने आ है जो प्रदेश के सबसे उचे जल प्रपात के रूप में किर्तिमान हासिल कर सकता है या किर्तिमान इस्थापित कर सकता है कौन सा मकर भंजा जल प्रपात जीला प्रसासन ने अब तक जल प्रपात को सवारने की यूजना पर काम भी सुरू कर दिया है प्रदेश का सबसे उचा जल प्रपात का दर्जा बस्तर के तीरत गड़ को दिया गया है लेकिन 300 फिट उचा जल प्रपात कई स्ट्विपों में गिर रहा है मिली जानकारी के मताबिक जस्पूर के मकर भंजा की उचाई तीरत गड़ से भी जादा हो सकती है तो याद करना को बहुत बड़ी बात नहीं है आप लोगों बचपन से पढ़ते आ रहे हों कॉपी पेन लेकर नोट डाउन ही करना है ठीक है बाकी कुछ नहीं करना है तो नोट डाउन करके अपने पास में रखेगा उनमें IMP कर लिजेगा और उनको एक बार जरूर एक बार जरूर की तरफ चलते हैं देखें नेक्स्ट कोशन जो है आप लोगों के लिए है आप लोगों ने बजट का वीडियो भी देख लिया बजट पढ़ भी लिया होगा अभी तक आप लोगों ने तो आप लोगों को ये कोशन जो है बड़े असानी से जो आप लोग बता सकते हो ठीक और आपके सहीयोगियों को भी, जिनको नहीं मालूम होगा, उनको भी इस question के बारे में मालूम पढ़ जाएगा, ठीक है, तो आपको ये comment section में comment करकर बताना है, बहुत ही अच्छा आप लोग कमेंट करते हैं, मैं सारे comment लगभग लगभग पढ़ता ही हूँ, ठीक है, आप लो करिएगा, ताकि वो हमें भी पता चले कि आपके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है, ठीक है, तो comment थोड़ अच्छे से करिएगा, बताईएगा कौन सी परियोजना है, क्यूं फिर से सुरूप किया गया है, क्यूं बंद हुआ था, तो नीचे comment section में comment करकर जरूर अगर आपको paid group नहीं join करना है, तो आपको थोड़ा सा महनत करना है, पेन और copy से, इसको खली note down करना है, ठीक है, और paid group उनके लिए है, जिनके पास में समय नहीं है, जो job में जाते है, जो समय नहीं दे पाते है, college going है, या busy रहते हैं, उनके लिए paid group है, उनको ही PDF जो है, वो paid group join करने के बाद में ही, उनको PDF प्राप्त हो पाएगा, अगर जिनके पास मैं समय ही समय है, जो त्यारी कर रहे हैं, उनके लिए 4-5 question copy में note down करना, कोई बड़ी बात नहीं है, रोज जो है, वीडियो तो upload होई रहा है ग्रूप में, तो वहाँ जाकर जो है, अराम से note down कर सक पेहन पास के वीडियो में इतना ही था, जय हिन, जय भारत